अगर घर में एक भी चूहा घुस जाए ना तो आपने देखा रहेगा घर में चूहों की लाइन लग जाती है, यानी चूहे बढ़ जाते हैं और ना जाने कितने सामान का नुकसान करते हैं। kitchen में घूमते रहते हैं, kitchen में खाने पीने की चीज़ों को ख़राब कर देते हैं, अनाज की बोरियां रखी है तो उससे काट लेते हैं, अलमीरा में घुस जाए तो कपड़ों को काट लेते हैं, महंगी महंगी चीज़ें काट देते हैं, ये टीवी कंप्यूटर वगैरह के वायर कुतर देते हैं। तो इस तरह से ना ये हमारे कई सामान का नुकसान करते हैं। ये घर में गंदगी फैलाते हैं जिससे बदबू फैलती है, इससे ना कई सारी बीमारियां भी फैलती है। तो इससे घर से भगाना बहुत ही ज़रूरी है, वो भी बिना मारे। तो आज मैं ऐसा बढ़िया उपाय लेके आई हूँ जिससे ना बिना मारे चूहे घर से भाग जाएंगे। फ्रेंड्स, चाय तो हम सभी घर पे रोज़ बनती है, तो आज इस चाय से हम चूहों को घर से भगाएंगे, वो भी बिना मारे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। जब भी हम चाय बनाते हैं तो चाय को इस तरह से कप में छान कर लेने के बाद आपने देखा रहेगा चाय के बर्तन में ना इस तरह से थोड़ी सी चाय रह ही जाती है। तो इसे हम क्या करते हैं ना, चाय पत्ती के साथ में फेंक देते हैं। तो इसी का यूज़ करके आज हम चूहों को भगाएंगे घर से, वो भी बिना मारे। मैंने यहाँ पे प्लास्टिक का डिब्बा ले लिया है, तो आपके पास इस तरह का प्लास्टिक का डिब्बा है तो आप वो ले लें, लेकिन ध्यान रखें इस डिब्बे का यूज़ ना आप खाने पीने की चीज़ों में ना करें। या फिर आपके पास कोई भी प्लास्टिक की प्लेट है जिसका आप खाने पीने में यूज़ नहीं करते हैं उसे आप ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ना ये डिब्बा ले लिया और इसके अंदर हम चाय पत्ती को डाल देंगे। तो थोड़ी सी चाय है इसके अंदर और चाय पत्ती, तो इसे हमें इस डिब्बे में डाल देना है। फ्रेंड्स, ये घरेलू नुस्खा बहुत ही ज़्यादा असरदार है। इसे बनाने के लिए आपको बाहर से कुछ भी सामान लाने की ज़रूरत नहीं है, घर पे ही रखे सामान से आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना एक रुपये खर्च किए। तो चाय पत्ती को मैंने इस प्लास्टिक के डिब्बे में ले लिया है। अब यहाँ पे मैं ले लिए फिनाइल की गोली। तो आपके पास इस तरह की फिनाइल की गोली है तो वो आप ले सकते हैं, या फिर फिनाइल की गोली नहीं है तो जो पोछा मारने वाला फिनाइल आता है ना वो भी आप ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक फिनाइल की गोली ले ली है। तो इस फिनाइल की गोली को हमें ऐसे ही इसके अंदर नहीं डालना है, इसका हम पाउडर बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने पॉलीथीन ले लिए और फिनाइल की गोली को इस तरह से इसके ऊपर रख लेंगे। अब लेंगे टैबलेट। तो मैंने यहाँ पे एक्सपायरी डेट वाली टैबलेट ले ली है। तो आपके पास इस तरह की जो भी एक्सपायरी डेट वाली टैबलेट है वो आप ले सकते हैं, जैसे कि बुखार की है, सर दर्द की है, जो भी आपके पास एक्सपायरी डेट वाली टैबलेट है वो आप ले ले। तो मैंने यहाँ पे ना दो टैबलेट को निकाल कर इसमें से ले लिया है। अब टैबलेट और फिनाइल की गोली का पाउडर बना लेंगे। तो इस तरह से ना पॉलीथीन के अंदर रख के कोई भी एक कूटने वाला ले ले और उससे कूटते हुए इस तरह से ना इसका पाउडर बना लें। हम जो ये टैबलेट और फिनाइल की गोली इसके अंदर डाल रहे हैं ना, इससे चूहे भगाने में ना बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। चूहे भगाने का ये तरीका पसंद आए तो तुरंत बना के यूज़ करें, सारे के सारे जो चूहे ना घर से भाग जाएंगे। तो इस तरह से ना कूट कर फिनाइल की गोली और टैबलेट का पाउडर बना लिया है। इसे ना चाय पत्ती के मिश्रण में डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं इसे ना इसके अंदर डाल दिया है और ये थोड़ा गीला है तो इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच आटा। आटे की जगह पे आप मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आटा डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे हाथ से भी अच्छे से मिक्स कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए जो भी बर्तन आप इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं वो बर्तन खाने पीने में यूज़ ना करें। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो इस तरह से ना मिक्सचर तैयार कर लेना है।
इस तरह का मिक्सचर तैयार करने के बाद अब एक लेंगे रोटी। तो मैंने यहाँ पे ना एक रोटी ले ली है। तो आपके पास अगर बची हुई रोटी है, जैसे कि सुबह की बची हुई रोटी है, तो वो भी आप ले सकते हैं। तो रोटी के ऊपर जो घी लगा हुआ रहता है ना, तो ये रोटी चूहों को खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। तो इस तरह से ना रोटी के ऊपर ये मिक्सचर को लगा लेना है। तो पूरी रोटी पे अच्छे से ये मिक्सचर को लगा लें, लेकिन ध्यान रखिए जब भी आप इसे बना रहे हैं उस समय बच्चों को पास में ना आने दें, यानी बच्चों को इससे दूर रखना है। तो इस तरह से ना पूरे मिक्सचर को रोटी के ऊपर लगा लेना है। इस तरह से पूरी रोटी पे मिक्सचर लगाने के बाद अब रोटी का हम रोल कर लेंगे। तो इस तरह से ना रोटी का रोल कर लेना है। रोल करने के बाद इसे चाकू से कट कर लेंगे। तो इस तरह से ना इसे चाकू से कट कर लेना है। रोटी को ना इस तरह से कट कर लेना है। तो जितने पीस आपको चाहिए उतने पीस आप इसमें से काट ले। ज़्यादा चाहिए तो छोटे छोटे काटे और कम चाहिए तो थोड़े बड़े बड़े काट ले। और इससे हमें वहाँ पर रखना है जहाँ पर चूहे ज़्यादा आते रहते हैं। तो kitchen में ना रात में चूहे घूमते रहते हैं, तो आप क्या करें, रात में जब सारा काम kitchen का हो जाए उसके बाद गैस स्टोव के नीचे इसे रख ले। ध्यान रखें खाने पीने की कोई भी चीज़ पास में ना रखें जिससे चूहे आएंगे इसे खाकर भाग जाएंगे। तो रोटी और, और जो चाय पत्ती हम इसके अंदर डाली ना उसकी वजह से चूहे से खाने आएंगे और इसके अंदर जो टैबलेट और फिनाइल की गोली है उसे खाते ही सीधा चूहे खिड़की से बाहर भाग जाएंगे। तो ध्यान रखें kitchen की खिड़की खुली रखें जिससे चूहे खाते ही सीधा बाहर भागेंगे। और घर का जो मेन दरवाज़ा रहता है ना वहीं से चूहे आते हैं, तो आप क्या करें इसे मेन दरवाजे के पास में इस तरह से रख ले। इससे क्या होगा ना, चूहे आते ही इसे खाएंगे और सीधा बाहर भाग जाएंगे। और आपने देखा रहेगा फ्रिज के पास में भी ना चूहे ज़्यादा घूमते रहते हैं, तो आप क्या करें इसे ना फ्रिज के पास में भी रख ले। तो फ्रिज में जो कोने वाली जगह है ना वहाँ पे इसे रख लेना है। तो इसी तरह से घर में जहाँ पे आपको चूहे आते जाते दिखते ज़्यादा वहाँ पे इस तरह से रख ले। तो फ्रेंड्स चूहे भगाने का ये घरेलू उपाय आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर ले, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।